ये एक क्रिकेट मैच के अंतिम ओवर की अंतिम गेंद है। बल्लेबाजी करने वाले गुट को जीतने के लिए पाँच रन की आवश्यकता है। गेंदबाज तेज गति से भागते हुए आया। बल्लेबाज भी छक्का मारने के लिए तैयार है। ये मैच जीतना उसके टीम के लिए बहुत ज़रूरी है। वह बल्ला थोड़ा पीछे की ओर ले जाता है, अपने मांसपेशियों को तानता है और पूरी ताकत के साथ गेंद को मारता है और गेंद उड़ती हुई हवा में उछलती हुई सीमा के पार चली जाती है और टीम मैच जीत जाती है। बल्लेबाज ने पूरी ताकत से यदि गेंद को न मारा होता तो गेंद सीमा पार नहीं पहुँच पाती। क्रिकेट में बल के कारण ही कृतिशीलता बनी रहती है। गेंदबाज जब गेंदबाजी आरंभ करता है, तब से बल्लेबाज, गेंदबाज और गेंद निरंतर गतिशील रहते हैं। पेशियों का बल गेंदबाज और बल्लेबाज को अंतिम प्रहार मारने के लिए योग्य स्थिति में लाता है। गेंद सीमा रेखा के पार जाने से पहले उस पर अनेक बल कार्य करते रहते हैं। गुरुत्वाकर्षण का बल गेंद को नीचे खींचता है और खुद के बल के कारण गेंद ज़मीन पर गिरती है। क्रिकेट के खेल में बल का अनुभव करना आसान है, लेकिन हमारे रोज़मर्रा के जीवन में बल और गति हमेशा कार्यरत रहती हैं। शायद आपको इस बात का एहसास भी नहीं हुआ होगा। आप प्रतिदिन किस प्रकार के बल का अनुभव करते हैं? बल अर्थात खींचना या ढकेलना। बल काफ़ी सामर्थ्यवान होता है, तभी वह वस्तुओं को हिला सकता है। हम दरवाज़ा धकेल सकते हैं अथवा बंद करने के लिए धीरे से खींच सकते हैं। जब वस्तु पहले से गतिमान हो तो बल के कारण उसकी गति कम ज़्यादा हो सकती है। बल वस्तु की दिशा भी बदल सकता है। अधिक मात्रा में बल लगाकर हम दरवाज़ा बंद कर सकते हैं। साइकिल चलाते समय हम कितनी ज़ोर से पैडल मारते हैं, उस पर निर्भर करता है कि वह धीमी चलेगी या जल्द चलेगी। जब हम बल्ले से गेंद मारते हैं, तब बैट घुमाने के कारण बल निर्माण होता है और वही बल गेंद में संक्रमित होता है, जिसके कारण गतिमान गेंद अपनी दिशा बदलकर बैट से दूर हवा में जाती है। बल प्राय जोड़ी में काम करता है। जब हम रबर बैंड खींचते हैं, तब हम उसे तानते हैं, लेकिन उस समय रबर बैंड भी हमारे विरुद्ध खींचता है और जब हम छोड़ देते हैं, तब लचीले रबर बैंड के बल के कारण वह उसकी मूल लंबाई पुनः प्राप्त करता है।
यदि हमने ज़्यादा खींचा तो वह टूट सकता है। इस स्थान पर हमने रबर बैंड पर जो बल लगाया है, वह बल रबर बैंड को जोड़े रखने वाले बल से कई गुना अधिक है। ये एक लकड़ी का टुकड़ा है। ये टुकड़ा पत्थर से बना हुआ है। दोनों का आकार एक जैसा है, लेकिन उनका वस्तुमान अलग है। लकड़ी के खंड का वस्तुमान 100 ग्राम है, पत्थर के खंड का वस्तुमान 450 ग्राम है। लकड़ी के खंड के अपेक्षा पत्थर का खंड पकड़ कर रखने में अधिक बल की आवश्यकता है। बल की मात्रा किसी वस्तु के वस्तुमान पर निर्भर रहती है। पत्थर का वस्तुमान लकड़ी से ज़्यादा होता है। इसी कारण उसे उठाने के लिए और पकड़े रखने के लिए अधिक ताकत की ज़रूरत होती है। बल ये विभिन्न दिशाओं से प्रयुक्त होता है। जब कोई गेंदबाज गेंद फेंकता है, तब वह गेंद जिस दिशा में जा रही होती है, उसी दिशा में ही बल लगता है। जब कोई क्षेत्र रक्षक अर्थात फील्डर वह गेंद पकड़ता है, तब वह गेंद की दिशा के विरुद्ध दिशा में बल प्रयुक्त करता है। वह गेंद को रोकता है और उसे पकड़ता है। सामान्यतः किसी वस्तु पर एक समय अनेक प्रकार के बल कार्यरत रहते हैं। इन सारे बलों के एकत्रित परिमाण को कुल बल कहते हैं। फिर यही कुल बल वस्तु कितनी और कौन सी दिशा में जाएगी ये तय करता है। जब दो बल एक ही दिशा में कार्य करते हैं, वे कुल बल में वृद्धि करते हैं। प्रतीक मेज ढकेल रहा है। यदि विशाल ने उसका साथ देना शुरू किया तो क्या होगा? विशाल जब प्रतीक का साथ देगा तब मेज ढकेलने का काम ज़्यादा गति से हो जाएगा। यहाँ विशाल और प्रतीक द्वारा अलग-अलग लगाए बल की अपेक्षा कुल बल अधिक है। अगर वे विरुद्ध दिशा में खड़े रहेंगे तो क्या होगा? टेबल किस ओर हिलेगा? रस्सा खींचे इस खेल में कौन जीतेगा? जब दो बल विरुद्ध दिशा से कार्य करते हैं तब अधिक बल में से कम बल घटा दिया जाता है। कुल बल के आधार पर हमें ये दिखाई देता है कि वस्तु अधिक बल के दिशा में गतिमान होती है। इस खेल में जिस संघ का बल अधिक, वह संघ जीत जाता है। बल की एकक। जैसे इस बक्से को मीटर में नापा जाता है, वैसे ही बल को न्यूटन इस नामक इकाई से नापा जाता है। यह इकाई अंग्रेजी वैज्ञानिक सर आइजैक न्यूटन के नाम पर है, जिन्होंने बल और बल के कारण होने वाली हलचल इस संदर्भ में अनेक खोज किए हैं। इस गेंद का वजन लगभग 100 ग्राम है। यदि हम इसे नीचे छोड़ते हैं तब वह गेंद नीचे गिर जाएगी।
लेकिन हम इस गेंद को अपने हाथों में इस प्रकार पकड़ कर रख सकते हैं। ये गेंद हाथों को एक न्यूटन बल से धकेल रही है और हाथ भी एक न्यूटन बल से गेंद को विरुद्ध दिशा से धक्का दे रहे हैं। लेकिन दोनों बल समान और विरुद्ध दिशा में हैं, इस कारण से गेंद हिल नहीं रही है। बल तीर द्वारा दर्शाया जाता है, जिसमें तीर की दिशा बल की दिशा दर्शाती है और तीर की लंबाई बल का परिमाण अर्थात मूल्य दर्शाती है। तीर जितना दूर उतना बल अधिक शक्तिशाली माना जाता है। सारांश, बल हर जगह होता है। बल जगत को गतिमान रखता है। जब वस्तुएँ गतिमान रहती हैं, तब बल उनकी गति कम या ज़्यादा कर सकता है। बल वस्तु की दिशा भी बदल सकता है। हमारे आसपास कार्यरत रहने वाले अनेक प्रकार के बलों की जानकारी लीजिए और हर प्रकार के बल के उदाहरण खोजिए।